ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। खबर Hyderabad से है। Hyderabad के नामपल्ली में गुरुवार रात Durga Puja पंडाल में तोड़फोड़ के आरोप को लेकर तनाव फैल गया। पुलिस के मुताबिक दुर्गा प्रतिमा के पास हुंडी रखी थी, जिसे हटाया गया और इससे प्रतिमा खंडित हो गई। तनाव के माहौल के चलते पुलिस ने सुरक्षा बढ़ा दी है। सीधे हम रुख करेंगे, संवाददाता निहाल किदवई हमारे साथ जुड़ गए हैं और जानकारी देने के लिए। पुलिस ने जो बात निहाल कही है, क्या लोग उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं और इस समय स्थिति क्या है?
देखिए, वहाँ पर चौकसी बढ़ा दी गई है और ये गुरुवार रात में जब एक दांडिया का कार्यक्रम हो रहा था, जैसे ही कार्यक्रम नामपल्ली में ख़त्म हुआ, जो कि सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में है, उसके थोड़ी देर बाद जब सुरक्षाकर्मी जो वहाँ पर थे पुलिस के, वो चले गए और फिर जो सुरक्षा गार्ड था उस एग्जीबिशन सेंटर का, नाम नामपल्ली एग्जीबिशन सेंटर का, वो वॉशरूम गया और इसी बीच में कुछ लोग, ऐसा माना जा रहा है कि वहाँ आए, उन्होंने सबसे पहले लाइट काट दी वहाँ की और लाइट काटने के बाद जब बिजली वहाँ की बंद हो गई, अंधेरा हो गया, तो ऐसे में इन लोगों ने हुंडी के आसपास प्रतिमा के पास हुंडी रखी थी और, और हुंडी के साथ छेड़छाड़ की, जिससे प्रतिमा खंडित हो गई। जो जानकारी मिल रही है उसके बारे में बताने से पहले एक बार मैं एक बात आपको साफ कर दूं कि पुलिस की तरफ से फिलहाल आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन पुलिस ने शायद दो या तीन लोगों को अपनी हिरासत में लिया है, पूछताछ उनसे कर रही है और ऐसा माना जा रहा है कि इन्हीं तीन में से किसी एक का ये काम है। और इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन जब इस तरह का मामला सामने आता है तो कई तरह की बातें, कई सारी अफवाहें भी होती हैं। तो कुछ लोगों का कहना है कि जिसको पकड़ा गया है वो एक भिखारी है, लेकिन पुलिस को अब तक साफ तौर पर पुलिस की तरफ से इस बारे में कोई बयान नहीं आया है। काफ़ी संवेदनशील मामला है। हमने भी Hyderabad के पुलिस कमिश्नर से कई बार संपर्क करने की कोशिश की, साथ ही साथ दूसरे अधिकारियों से, लेकिन उन्होंने फ़ोन का जवाब नहीं दिया। तो उम्मीद की जाती है कि थोड़ी देर में, आज देर रात तक शायद तस्वीर साफ हो जाएगी कि कौन लोग इसके पीछे थे, उनका मकसद क्या था, क्या हुंडी में जो दान रखा हुआ था वो उसको चुराना उनका मकसद था या फिर और क्या मकसद था, क्यों इस तरह की हरकत और इस तरह की वारदात को वहाँ पर अंजाम दिया गया। तो पुलिस के बयान का सबों को इंतज़ार है और इसके बाद ही तस्वीर साफ हो पाएगी।
एक सवाल और, और संक्षेप में जवाब निहाल। सवाल ये, क्या सुरक्षा के पर्याप्त इंतजाम थे वहां पर?
देखिए, ये जो नामपल्ली का इलाका है, बहुत ये संवेदनशील इलाका नहीं है, लेकिन इसके बावजूद पुलिस के वहाँ पर मौजूदगी थी, पीसीआर वैन थी, जहाँ तक हमें जानकारी मिली है। इसके मुताबिक जब दांडिया का कार्यक्रम हो रहा था, बिल्कुल सब कुछ शांतिपूर्ण ढंग से हुआ, क्योंकि पुलिस वहाँ मौजूद थी, वहाँ जो आयोजक थे उनकी तरफ से भी सुरक्षाकर्मी वहाँ पर मौजूद थे, निजी सुरक्षा गार्ड वहाँ पर थे।
जी
और जब यह कार्यक्रम खत्म हो गया है उसके कुछ देर के बाद ये वारदात सामने आई है। तो इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि सुरक्षा की व्यवस्था ऐसा लगता है कि वहाँ पर ठीक ठाक थी, लेकिन शायद अगर और पुख्ता होती तो इस इस घटना से बचाया जा सकता था।
शुक्रिया आपका निहाल इस पूरी जानकारी के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी।